हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग करेंगे Civics का chapter what is democracy why democracy. तो चलिए शुरू करते हैं। इस चैप्टर में एनसीईआरटी ने कुछ स्टोरीज के थ्रू Democracy के फीचर्स बताने की कोशिश की है। सबसे पहला है the final decision making power should rest with the elected representatives of the people. इसके लिए पाकिस्तान का एग्जाम्पल लिया गया है। तो हुआ क्या कि पाकिस्तान में परवेज मुशर्रफ ने 1999 के अक्टूबर में वहां की इलेक्टेड गवर्नमेंट को ओवरथ्रो कर दिया। उसके बदले उन्होंने खुद को चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ पाकिस्तान का दर्जा दिया। बाद में उन्होंने इस टाइटल को चेंज कर प्रेसिडेंट का कर लिया। उन्होंने 2002 में एक रेफरेंडम कराया। रेफरेंडम एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें लोगों के पास सिर्फ दो चॉइसेस होती हैं, यस या नो। इस रेफरेंडम में उन्होंने खुद को 5 साल का एक्सटेंशन दिलवा लिया। इस रेफरेंडम के बाद उन्होंने एक लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर लाया। ये ऑर्डर इफेक्टिवली Democracy का एंड था। इस ऑर्डर के तहत जो सिविलियन कैबिनेट्स डिसीजन लेती उसे प्रेसिडेंट और उनके चुने हुए लोग रिव्यू कर सकते थे। ये इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव से पावर लेकर प्रेसिडेंट को पावर देने जैसा था। इसके बाद बात आती है कि किसी भी Democracy में फ्री एंड Fair Elections होने चाहिए। इलेक्शंस हों तो फ्री एंड फेयर ही हों। इसके लिए एग्जाम्पल लिया गया है चाइना का। चाइना की नेशनल पार्लियामेंट का नाम है क्वांगुओ रेनमिन दाइबियाई दहुई। आप दो तीन बार इसे बोलकर और लिखकर याद करें तो आप इसे आसानी से याद कर सकते हैं, या फिर नेशनल पीपल्स कांग्रेस के नाम से भी आप इसे याद कर लें। इसमें 3000 मेंबर्स होते हैं जिनका इलेक्शन होता है, पर इस इलेक्शन में सिर्फ चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी या उससे जुड़ी हुई 8 छोटी पार्टियों के मेंबर्स ही इलेक्ट कर इलेक्शन लड़ सकते हैं। इससे होता क्या है कि पावर इफेक्टिवली कम्युनिस्ट पार्टी के सर्कल में ही रहती है और कोई भी बाहरी आदमी किसी नए आइडिया के साथ इलेक्शन नहीं लड़ सकता। इसके साथ ही मेक्सिको का एग्जाम्पल दिया गया है। मेक्सिको को 1930 में ही इलेक्शन, आ, इंडिपेंडेंस मिल गई थी और वहां हर 6 साल के इंटरवल पे इलेक्शंस होते हैं। इलेक्शंस काफी रिग्ड होते हैं क्योंकि 2000 तक वहां सिर्फ एक ही पार्टी पीआरआई, जो कि इंस्टीट्यूशनल रिवोल्यूशनरी पार्टी थी, उसी का राज रहा। ये पार्टी काफी डर्टी tricks यूज करती थी इलेक्शंस जीतने के लिए। गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को पार्टी मीटिंग्स अटेंड करने के लिए कहा जाता था। गवर्नमेंट स्कूल के टीचर्स पेरेंट्स पर प्रेशर बनाते थे इस पार्टी को वोट देने के लिए।
मीडिया ऑपोजिशन पार्टीज की वर्क्स को इग्नोर कर देती थी। आप देखिए कि यहाँ पर मीडिया, जो कि fourth pillar of democracy, watchdog of democracy कहा जाता है, उसने भी पार्टी की तरफ ही अपना झुकाव रखा था। बूथ्स को लास्ट मिनट पर शिफ्ट कर दिया जाता था। तो होता क्या था कि जब भी ऐसा देखा जाता कि इस एरिया में वो हार सकती थी, वो लोग बूथ को शिफ्ट कर देती थी ताकि ज्यादातर लोग वोट देने आ ही ना सके। लार्ज सम्स ऑफ मनी को पीआरआई स्पेंड करती थी। पीआरआई गवर्नमेंट मनी को भी इलेक्शन, अपने इलेक्शन कैंपेन के लिए खर्च कर देती थी। तीसरा पॉइंट है one person one vote one value. इसके लिए हमने, हमें तीन एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। सऊदी अरेबिया में वुमेन को वोट देना अलाउड नहीं है। सऊदी अरेबिया में वुमेन को काफ़ी सारे राइट्स नहीं है और डेमोक्रेटिकली इलेक्ट करना गवर्नमेंट को भी उनमें से एक है। एस्टोनिया में रशियन ओरिजिन के लोगों को वोट डालने में मुश्किल होती है और फिजी में एक इंडियन फिजियन का वोट कम वैल्यू रखता है एक नेटिव फिजियन से। चौथा पॉइंट है rule of law and respect for rights. इसमें हमें जिम्बाब्वे का एग्जाम्पल दिया गया है। तो अगर आप न्यूज़ देखते हैं तो जिम्बाब्वे का न्यूज़ अभी कुछ सालों पहले काफ़ी हेडलाइन में था, क्योंकि ये जो रॉबर्ट मुगाबे का एग्जाम्पल दिया गया है उसे कुछ सालों पहले ही ओवरथ्रो किया गया जिम्बाब्वे में। तो रॉबर्ट मुगाबे की पार्टी थी जानू पीएफ। ये कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज करती रहती थी अपने आप को लेस अकाउंटेबल और मोर पावरफुल बनाने के लिए। ये ऑपोजिशन वर्कर्स की मीटिंग्स को हरास करती थी और पब्लिक प्रोटेस्ट्स को इलीगल कर दिया था। टीवी और रेडियो को गवर्नमेंट कंट्रोल करती थी। गवर्नमेंट जर्नलिस्ट्स को भी हरास करती थी जो कि उनके खिलाफ कुछ भी बोलते थे। अब इसके बाद Democracy के साइड में और Democracy के अगेंस्ट कुछ पॉइंट्स रखी है एनसीईआरटी ने। Democracy के अगेंस्ट जो पॉइंट्स हैं वो हैं, यहाँ पर मोरालिटी नहीं है। आपने देखा होगा इलेक्शंस में नेता एक दूसरे को खराब गालियां देते हैं और कई सारी खराब प्रैक्टिसेस यूज करते हैं, जिसके कारण कहा जाता है कि डेमोक्रेटिक कंट्रीज में मोरालिटी की कोई जगह नहीं। इनस्टेबिलिटी, तो क्या होता है कि कई सारी Democracy, जैसे अभी आपने अगर न्यूज़ देखा होगा तो इसराइल में चार इलेक्शन से किसी भी पार्टी को मेजॉरिटी नहीं मिली है। इससे वहां की गवर्नमेंट पूरी तरह से फंक्शन नहीं कर पा रही और इंस्टेबिलिटी की स्थिति बन गई है। ऐसा ही कई सारी नई डेमोक्रेसीज में हुआ था। हमारे देश में भी ऐसा बीच के पीरियड में हुआ था नाइनटीन नाइंटीज़ के आसपास। डीलेज, तो होता क्या है कि Democracy में किसी भी लॉ को पास करने का एक प्रोसीजर होता है। मतलब ऐसा नहीं कि किसी भी लीडर के दिमाग में आए और वो तुरंत लॉ को पास कर दे। इससे काफी ज्यादा डिले हो सकता है डिसीजन, जो कि इनएफेक्टिव कर दे उसके पूरे इंप्लीमेंटेशन को। करप्शन, आपने देखा ही है हमारी ही कंट्री या किसी भी और डेमोक्रेटिक कंट्रीज करप्शन के लिस्ट में काफी नीचे आ जाती हैं। इसका यही कारण है कि पार्टीज को इलेक्शन लड़ने के लिए काफी सारे पैसे की जरूरत होती है और वो इस पैसे को वापस लेने के लिए करप्शन करते हैं।
और people don't know a lot about these democracies. तो होता क्या है कि इंडिया में भी कोई इंसान जब वोट देने जाता है तो उसे पूरे डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर के बारे में कभी ही पता होता है। कई बार क्या होता है कि जो विलेजेस में इलिटरेट लोग हैं वो लोग बस उनके कास्ट या उनके रिलीजन के लोगों को जाकर वोट दे देते हैं। ऐसा सिस्टम Democracy के लिए काफ़ी हार्मफुल हो सकता है और पीपल को अपने बारे में क्या अच्छा है ये भी कई बार नहीं पता चलता। जैसे लोग हो सकता है किसी वॉर मॉन्गर लीडर को जो कि वॉर डिक्लेयर करने की बात करता हो उसे इलेक्ट करके ले आए, पर ऐसा वॉर उसके देश के लिए काफ़ी नुकसानदेह हो सकता है। अब Democracy के सपोर्ट में कुछ बातें। Democracy की जो गवर्नमेंट्स होती हैं वो अकाउंटेबल होती हैं, मतलब अगर उस गवर्नमेंट ने कोई गलत डिसीजन लिया तो लोग उस गवर्नमेंट से पूछ सकते हैं कि आपने ऐसा डिसीजन क्यों लिया, और अगली बार उन्हें इलेक्शंस में हरा सकते हैं ऐसे खराब डिसीजंस लेने के लिए। इम्प्रूव्स क्वालिटी ऑफ डिसीजन, तो डिले जो होता है उसका भरपाई डेमोक्रेसीज ऐसे करती हैं कि क्वालिटी ऑफ डिसीजंस इंप्रूव हो जाती हैं, क्योंकि Democracy में काफ़ी ज़्यादा डिबेट होता है किसी भी टॉपिक पर, किसी भी लॉ पर, इसीलिए उस लॉ में जितने भी लूप होल्स होते हैं उन्हें भर दिया जाता है इम्प्लीमेंट करने के पहले। डिग्निटी ऑफ सिटीजन, जब सिटीजन्स खुद गवर्नमेंट को इलेक्ट करते हैं तो उन्हें एक डिग्निटी का एहसास होता है, मतलब उन्हें लगता है कि वो भी इस देश के डेवलपमेंट में, इस देश के डिसीजन मेकिंग में कुछ योगदान दे रहे हैं। Deal with conflicts and differences. आप देखिए कि इंडिया जैसी कंट्री में अगर कोई ऑटोक्रेटिक लीडर आ जाए तो ये कंट्री उससे नहीं संभलेगी, जैसा हमने देखा है कई सालों से इस देश में। हमारे देश के लिए डेमोक्रेटिक सिस्टम अच्छा इसीलिए है क्योंकि ये डिफरेंसेस को डील करने में एक बेहतर उपाय देता है। दो डेमोक्रेसीज आइडियल नहीं होती, लेकिन ये काफ़ी अच्छी सिस्टम को प्रोवाइड करती हैं क्योंकि सभी लोगों को अपनी बात रखने की इजाज़त होती है। एक ऑटोक्रेसी में लोगों की आवाज़ को दबा दिया जाता है, जैसा आपने देखा होगा उइगुर मुस्लिम्स के साथ हुआ है चाइना में। करेक्ट्स इट्स मिस्टेक्स, तो ऐसा अगर कोई लॉ आ जाए जिससे काफ़ी गड़बड़ी हो रही हो देश में, तो डेमोक्रेसीज के पास ये ऑप्शन होता है कि वो उन डिसीजंस को वापस ले सके, क्योंकि इम्प्लीमेंटेशन में थोड़ी देर लगती है, स्टेप वाइज इम्प्लीमेंटेशन होता है। ये चीज़ किसी ऑटोक्रेसी में नहीं हो सकती, मतलब ऑटोक्रेटिक गवर्नमेंट्स तुरंत इम्प्लीमेंट कर देती हैं डिसीजंस को, जिसके कारण उनके पास करेक्शन का स्कोप काफ़ी कम हो जाता है। इसी के साथ हमने इस चैप्टर को ख़त्म कर लिया, पर जाने के पहले मैं आपको आज की स्टोरी ऑफ द डे बता दूं।
तो चाइना में आपने देखा होगा ताइवान और चाइना के बीच दो फ्लैग्स यूज होते हैं। चाइनीज ताइपे नाम से आपने ओलंपिक्स में भी एक टीम को पार्ट लेते हुए देखा होगा। तो चाइना में कम्युनिस्ट पार्टी आने के पहले चेंग काई शेक का रूल था। ये लोग चाइना के नेशनलिस्ट रूलर्स थे। ये भी एक ऑटोक्रेसी थी, लेकिन वेस्टर्न Democracy इस ऑटोक्रेटिक पावर को सपोर्ट करती थी और कम्युनिस्ट ऑटोक्रेटिक पावर का सपोर्ट नहीं करती थी। तो इससे हम देखते हैं कि डेमोक्रेसीज जरूरी नहीं कि हर बार डेमोक्रेसीज का ही सपोर्ट करें, क्योंकि कभी-कभी अपने बेनिफिट के लिए मेजर पावर्स ऑटोक्रेटिक रूलर्स को इंस्टॉल कर देती हैं उन देशों में, ताकि उनका बेनिफिट हो और उस देश के लोगों के बारे में वो नहीं सोचती। इसी के साथ आज का ये चैप्टर खत्म। Thank you.